आगामी Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव नजदीक है। ऐसे में स्वास्थ्य व्यवस्था एक अहम विषय बनता नजर आ रहा था, नजर आ रहा है। कोरोना काल में ये बात जो सामने आई कि स्वास्थ्य के नजरिए से देश काफी पीछे है और इसकी जानकारी अब हर व्यक्ति को है। ऐसे में आगामी विधानसभा चुनावों को देखते हुए सत्ता पक्ष और विपक्ष एक्शन में आ गई है।
इसी कड़ी में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए नौ मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन किया। मेडिकल कॉलेजों के खोलने से 2500 से अधिक नए बेड, 5000 से अधिक रोजगार के अवसर पैदा होंगे। पीएम मोदी ने इस दौरान विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा, पहले की सरकार ने पूर्वांचल के लोगों को बीमारियों से पीड़ित होने के लिए छोड़ दिया था, लेकिन अब ये उत्तर भारत का मेडिकल हब बनेगा।
देश के गरीब, दलित, शोषित, वंचित, देश के किसान, गांवों के लोग, छोटे छोटे बच्चों को सीने से लगाए इधर उधर दौड़ रही माताएं, हमारे बुजुर्ग जब स्वास्थ्य की बुनियादी सुविधाओं के लिए सरकार की तरफ देखते थे तो उन्होंने निराशा ही हाथ लगती थी। इसी निराशा को मेरे गरीब भाई बहनों ने अपनी नीति मान लिया था। जब 2014 में आपने मुझे देश की सेवा का अवसर दिया, तब पहले की स्थिति को बदलने के लिए हमारी सरकार ने दिन रात एक कर दिए। जनमानस के कष्ट को समझते हुए, सामान्य मानवी की पीड़ा को समझते हुए, उसके दुख दर्द को साझा करने में हम भागीदार बने। हमने देश के स्वास्थ्य सुविधाओं को सुधारने के लिए, आधुनिकता लाने के लिए एक महायज्ञ शुरू किया, अनेक योजनाएं शुरू की। लेकिन मुझे इस बात का हमेशा अफसोस रहेगा कि यहां पहले जो सरकार थी उसने हमारा साथ नहीं दिया। विकास के कार्यों में वो राजनीति को ले आई, केंद्र की योजनाओं को यहां यूपी में आगे नहीं बढ़ने दिया गया।
दूसरी तरफ इस बात से वाकिफ कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने सोमवार को बड़ा ऐलान किया। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि कोरोना काल में और अभी प्रदेश में फैले बुखार में सरकारी उपेक्षा के चलते Uttar Pradesh की स्वास्थ्य व्यवस्था की जर्जर हालत सबने देखी। सस्ते व अच्छे इलाज के लिए घोषणा पत्र समिति की सहमति से यूपी कांग्रेस ने निर्णय लिया है कि सरकार बनने पर कोई भी हो बीमार, मुफ्त होगा 10 लाख तक का इलाज सरकारी, यानी अगर यूपी कांग्रेस सरकार बनती है तो सभी बीमारियों के लिए सरकार 10 लाख का मुफ्त इलाज मुहैया कराएगी। Special desk, news plus.
ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24x7 channel को सब्सक्राइब करें। अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।